नमस्कार दोस्तों, आज का DICTATION 70 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। कोरोना विदा हो रहा है, यह वहम पाले लोगों को सचेत हो जाना चाहिए। कोविड प्रोटोकॉल की पालना में बरती गई लापरवाही के चलते न केवल महाराष्ट्र बल्कि दक्षिण में कर्नाटक और तमिलनाडु और उत्तर में दिल्ली, पंजाब व हरियाणा के साथ मध्य प्रदेश में भी कोरोना ने यू टर्न लेना शुरू कर दिया है। महाराष्ट्र के नागपुर में लॉकडाउन लगाने के बाद मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा है कि हालात नहीं सुधरे तो कई और जगहों में भी लॉकडाउन लगाना पड़ सकता है। चिंता की बात यह है कि जो नए मामले आ रहे हैं उनमें से पिचासी फीसदी से ज़्यादा मामले इन राज्यों के ही हैं। सीधा संकेत है कि महाराष्ट्र जैसे सख्त कदम दूसरे प्रदेशों में भी उठाने की नौबत आ सकती है। मुश्किल यह है कि कोरोना फैलने से रोकने की चिंता न तो हमारे नेताओं को है और न ही आम जनता को। मोटे तौर पर जांच में संक्रमितों के संपर्क का पता लगाने में हो रही मुश्किलें और दो गज दूरी, मास्क है जरूरी जैसी नसीहतों को भुलाने की वजह से ही कोरोना फिर से पसर रहा है। चिंता की बात यह है कि महाराष्ट्र सरीखे संक्रमण प्रभावित राज्यों से लोगों की आवाजाही पर जो निगरानी होनी चाहिए थी वह होती दिख नहीं रही। कोरोना के बेखौफ होते जा रहे लोगों को यह भी याद रखना होगा कि लॉकडाउन के दौर में उन्हें कितनी मुसीबतों का सामना करना पड़ा था। जिनके रोजगार छिने वे तो आज तक संभल नहीं पाए हैं। दरअसल कोरोना संक्रमण के नए मामले ऐसे वक्त आए हैं जब देश भर में कई आर्थिक और सामाजिक गतिविधियों पर लगे प्रतिबंधों में ढील दी गई। लेकिन इस ढील का मतलब कोरोना की विदाई समझना तो भारी भूल ही माना जाएगा। सबको पता है कि यह ऐसा अदृश्य दुश्मन है जो कहीं भी कभी भी वार कर सकता है। यहाँ चिंता करने वाली बात यह भी है कि दुनिया के कई देशों में कोरोना वायरस की कई लहरें देखी गई हैं। इनमें दूसरी लहर पहली लहर से ज़्यादा खतरनाक रही है। यानी दूसरी लहर में पहली लहर के मुकाबले दैनिक मामले ज़्यादा आए हैं। पाँच राज्यों में चुनाव हैं। राजनीतिक दल व राजनेता बड़ी चुनावी रैलियों को संबोधित कर रहे हैं, जैसे कोरोना का खतरा इन रैलियों से नहीं होने वाला। पिछले दिनों ही गुजरात हाईकोर्ट ने कहा है कि नगर निकाय चुनावों के दौरान कोरोना गाइडलाइन की पूरी तरह पालना नहीं की गई। यही हाल इन रैलियों में है। समय रहते चुनावी सभाओं व ऐसे तमाम कार्यक्रमों पर अंकुश लगाना होगा जिनमें बेहिसाब भीड़ का जमावड़ा होता है, अन्यथा मुश्किलें कम होने की बजाय बढ़ेंगी ही। समाप्त।